नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। आप सभी का इस शो में बहुत स्वागत है। तो Akhilesh Yadav, जिनके पिता ये कहते कहते चले गए कि लड़के हैं, लड़कों से गलती हो जाती है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि Akhilesh Yadav भी इसी लीक पर निकल चले हैं। अब उनकी मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं। कन्नौज, Akhilesh Yadav का कन्नौज, जहां एक नाबालिग का रेप होता है तो Akhilesh Yadav का गैर जिम्मेदाराना बयान आता है सामने, डीएनए का टेस्ट कराइए, सच सामने आ जाएगा। और सच सामने आ गया, अब क्या रह गई उनकी। लेकिन इस तरीके से बयान देना जैसे कि मानो उनके घर में बेटी नहीं है, बहन नहीं है, और इससे मतलब संवेदनहीन बयान और क्या हो सकता है। और उनकी सोच पे गुस्सा तो आता ही है, घृणा भी होती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको मैं याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कंटेंट अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक कीजिए, comment भी कीजिए और सभी नेशनलिस्ट, राष्ट्रवादी चैनल के प्रति अपना प्रेम, अपना स्नेह बनाए रखिए। तो आपको याद आ गया होगा मैं किस घटना का जिक्र कर रही हूँ और क्यों बता रही हूँ ये पूरा मामला। हम पहले इस वीडियो को देखते हैं।
कहाँ पे थी, किस कमरे में?
वो सामने।
चल के दिखाओ। कोई है वहाँ पे अभी?
हाँ,
तो यहाँ किस टाइम आई आप?
नौ बजे से पहले।
फिर
जाने में लेट हो गया तो उन्होंने बोला यहाँ रुक जाओ, मॉर्निंग में चले जाना।
आप देखिए द पैसेज, ये
कपड़े आपके
उन्होंने उतारे।
एक शिक्षण संस्थान का पैसेज है। ये ऑफिस से गुजर के जा रहे हैं।
ये
सात हजार में आठ हजार, आठ हजार में लगाया।
क्या बात हो गई भैया?
अब इन्हें आप ध्यान से देखिए।
यही है बुआ? आइए आइए।
क्यों?
ये कौन है आपकी?
कब वो दो फोन, फोन दो, फोन,
हैं? अरे ये कौन है आपकी?
फोन देना, फोन दो।
इनको ले चलिए बाहर।
चलो।
क्या बात।
कोई बात नहीं।
ये महिला कंप्लेंट करिए आपके खिलाफ ये कपड़े ये पहना दो इसके कपड़े।
ये
उनको ले लीजिए महिला को कस्टडी में भी।
Akhilesh Yadav के
अच्छा।
Nawab Singh Yadav हैं।
ये महिला को ले लेना कस्टडी में, ये नहीं जाएगी,
ये आपने
नहीं नहीं।
यही रहना आप।
एक महिला के साथ देखा, किस स्थिति में ये बैठे हुए थे।
दीवान जी। कहाँ है वो लड़की को बुला। उसको क्या तो चप्पल वप्पल अपने पहने।
कोई भी शर्मदार व्यक्ति इस तरीके से किसी भी महिला के सामने नहीं बैठ सकता।
कपड़े पहना दो उसको।
तो इससे आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा कि मैं आगे क्या कहने जा रही हूँ। 12 अगस्त को ये जो किशोरी जा रही थी आगे आगे, इसने शिकायत की थी कन्नौज के नसरापुर थाने को, क्योंकि ये वहाँ के डिग्री कॉलेज में पहुँचती है, जहाँ पर नवाब सिंह को रंगे हाथों पुलिस ने आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ लिया था। कैसे? इसी किशोरी ने पुलिस को सूचित किया था कि उसके साथ इस तरीके का गलत काम हुआ है। अब पुलिस को जैसे ही फ़ोन पहुंचा वैसे ही पुलिस वहां पहुंचती है और आगे का सीन आपने देखा। ये उस बच्ची के फ़ोन के बाद का सीन है जो मैंने आपको भी दिखाया था। अब जब ये सब बातें सामने खुल के आती हैं तो देखिए Akhilesh Yadav क्या कहते हैं। उनका इतना गैर जिम्मेदाराना बयान था कि आप डीएनए टेस्ट करा लीजिए, सब साफ हो जाएगा। और अब डीएनए टेस्ट हो गया है। और इन्होंने ये भी कहा द वेरी नेक्स्ट डे जब अखबारों में ये खबर छपती है, नाबालिग से के साथ रंगे हाथों पकड़े गए पूर्व ब्लॉक प्रमुख Nawab Singh Yadav, कॉलेज में पुलिस ने गिरफ्तार किया। अब ये व्यक्ति जो है Nawab Singh Yadav, ये बहुत क्लोज है डिम्पल यादव के भी। और देख लीजिए आप, पीछे साइकिल भी है, ये Akhilesh Yadav के साथ इनका फोटो है। तो ये कैसे कहते हैं कि इनका इससे कोई लेना देना नहीं, ये तो बहुत पहले से थे, ये तो बीजेपी के हैं, ब्ला ब्ला, इस तरीके की बातें ये कर रहे हैं। लेकिन सच सामने आ गया, क्योंकि सच की अपनी एक अलग से वैल्यू होती है। जिस समय किशोरी ने फ़ोन किया उसी समय पुलिस आ गई और उसके बाद फिर उस पर राजनीति होने लगी। इस पे देखिए सपा की ही एक नेत्री ने ये कहा कि ये लड़की रात को उस कॉलेज में क्या करने गई, क्योंकि इसकी बुआ का, ये जो आपने महिला देखी थी, नवाब सिंह तो लेटे हुए, एक महिला चेयर पे आपने देखा, ये बच्ची की बुआ है, यही उनको लेकर के गई थी। तो ये सवाल उठाया जा रहा था उन दिनों कि ये किशोरी जो है ये नौकरी के लिए क्यों गई आधी रात को? भाई उसकी बुआ उसको बहला फुसला करके लेके गई है, ये सब चीज़ें बाद में सामने आती हैं। और Akhilesh Yadav तो गला फाड़ फाड़ के कह रहे थे कि उनका उनसे कोई लेना देना नहीं है, आप डीएनए टेस्ट करवा लीजिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अब दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है, तो अब Akhilesh Yadav की मुश्किलें बढ़ेंगी ना, क्योंकि ये वही Akhilesh Yadav हैं जो बहुत सारी घटनाओं पे बहुत शोर मचाते हैं, लेकिन जब कन्नौज में घटना हुई, जबकि इनके अपने क्षेत्र में घटना हो गई, तब इनके हाथ पैर फूल गए। ऑब्वियसली इनको झूठ बोलना पड़ा। और देखिए, सपा नेता ने ही किशोरी के साथ रेप किया था और एसपी अमित कुमार ने ये कहा है कि डीएनए रिपोर्ट आ गई है, सैंपल मैच हो गए हैं, इसी से पुष्टि हो गई ना रेप की। क्योंकि देखिए अब जो साइंटिफिक तरीके हैं और साक्ष्य मिलने में कोई दिक्कत नहीं होती। इस पूरी घटना में सबसे जो बुरा रोल है वो रोल है उनकी बुआ का। लेकिन अब आप देखिए जिस तरीके की उस समय राजनीति हुई, एक तो सपा की नेत्री ने कहा कि आधी रात को नौकरी के लिए क्यों गई, अब उनकी बुआ लेके जा रही हैं, अब पता नहीं बुआ सगी हैं या कैसे हैं। ये भी बातें सामने निकल के आ रही हैं कि बुआ से भी Nawab Singh Yadav के कुछ रिलेशन हैं। तो ऐसे ऐसे लोग सपा ने अपनी पार्टी में भरे हुए हैं। और आपको मैं बता दूं, इन्हें लोग जिस समय Akhilesh Yadav मुख्यमंत्री हुआ करते थे उत्तर प्रदेश के, उस समय ये as a mini CM act करते थे, तो इनके हौसले तो बुलंद होंगे ही। अब सबको सोचने की बात यह है, आए दिन आए दिन ये जब इनके कुकर्मों पे योगी का बुलडोजर चलता है ना, तो उस समय ये बड़ी प्रॉब्लम में आ जाते हैं और ये लोगों को कहते हैं कि आप हमें चुनिए, अगली बार हम आ रहे हैं। अब आप खुद ही देख लीजिए कि अगली बार अगर ये आ गए तो बहन और बेटियों का क्या होगा। सोचने की बात यह है। और बिल्कुल साफ-साफ उस किशोरी ने ये कहा कि उनके साथ गलत काम हुआ है, लेकिन उनकी बात कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। वो तो ये अच्छा हुआ कि एंड टाइम पर उस बच्ची ने, उस नाबालिग बच्ची ने फ़ोन कर दिया पुलिस को और पुलिस उसी समय आ गई और सारी बात पकड़ में आ गई और उस समय वीडियो भी बन गया जो मैंने आपको दिखाया है। और आप ये देखिए कि उस बच्ची से गलत काम करने के बाद ये उसकी बुआ के साथ भी कैसे किस हालत में बैठा हुआ है। मतलब इसको आप अच्छा नहीं कह सकते ना। अगर आप एक बार फिर से देखिए किस कोई भी अच्छा जो पुरुष होगा वो इस स्थिति में किसी महिला के साथ सामने नहीं आएगा जिस तरीके से ये आए हुए हैं।
क्या बात हो गई भैया? यही है बुआ?
और उसके अलावा अब Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि हमारे तो ये कुछ लगते ही नहीं है, ये कुछ लगते नहीं है तो ये यहाँ पर कैसे हैं? और इनके रिश्ते rahul gandhi से भी हैं और इन्हें बंगाल में, कोलकाता में जो डॉक्टर बेटी है उस पर भी ये राजनीति कर रहे हैं, उस पर भी ये अपने मन मुताबिक बयानबाजी कर रहे हैं। यानी कि पूरा जितना इंडी ब्लॉक है, इनको बहन बेटियों की कोई शर्म लिहाज नहीं है, उनकी आबरू के लिए ये बिल्कुल भी फिक्रमंद नहीं है। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, मैं चाहूँगी कि आप इस पर comment ज़रूर करें अगर आपको कंटेंट पसंद आया है तो। चैनल को अवश्य आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।